हिमाचल के जिला मंडी में राजनीतिक सरगर्मियाँ तेज हैं। मंडी में भाजपा विधायक अनिल शर्मा की मौजूदगी में करीब 80 लोग भाजपा में शामिल हुए हैं। अनिल शर्मा ने भाजपा में शामिल हुए सभी लोगों को भाजपा का पटका पहनाकर स्वागत किया और एकजुट होकर कार्य करते हुए जीत हासिल करने की हुंकार भरी। साथ ही कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पर खुद को मुख्यमंत्री का दावेदार मानने पर भी चुटकी ली। Himachal Pradesh में CHUNAVI BELA में एक पार्टी से दूसरी पार्टी में कार्यकर्ताओं का शामिल होने का सिलसिला जारी है। इसी कड़ी में सदर से भाजपा विधायक अनिल शर्मा की मौजूदगी में करीब 80 लोग भाजपा में शामिल हुए हैं, जिनका स्वागत भाजपा का पटका पहनाकर अनिल शर्मा ने किया। मीडिया से बातचीत के दौरान अनिल शर्मा ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी का परिवार बढ़ा है और दिल खोलकर सभी कार्य करते हुए जीत हासिल करेंगे। उन्होंने कहा कि मंडी के लोगों का दायित्व बनता है कि एक भी सीट हमारे हाथ से ना निकले। ओपीएस को लेकर अनिल शर्मा ने कहा कि बिना केंद्र सरकार की मदद से कोई भी राज्य सरकार ओपीएस को लागू नहीं कर सकती है। उन्होंने कहा कि वे ओपीएस का विरोध नहीं करते, लेकिन ओपीएस को लागू करने के लिए रणनीति बनानी पड़ेगी और मजबूत सरकार ही ओपीएस को लागू कर पाएगी। कांग्रेस CHUNAVI BELA में इस तरह का प्रलोभन दे रही है। अनिल शर्मा ने कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व मंत्री कौल सिंह ठाकुर पर भी निशाना साधा। अनिल शर्मा ने कहा कि एक कांग्रेस के नेता जो पड़ोसी भी हैं और खुद को कांग्रेस का वरिष्ठ नेता और मुख्यमंत्री का दावेदार भी कहते हैं, वहीं दूसरी ओर एक मुख्यमंत्री हमारे घर में ही है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री के चेहरों में कांग्रेस जिसका नाम लेकर चली है, उनका फोटो भी नहीं है। इसी के साथ उन्होंने कहा कि अगर कौल सिंह साथ देते तो बहुत पहले ही मंडी से सीएम पंडित सुखराम बन सकते थे।
और आज जो है मुझे सभी लोग, सभी पंचायतों के प्रधान, उप प्रधान, पूर्व में रहे प्रधान, कुछ भारतीय जनता पार्टी में, कभी मैंने उनको नहीं कहा कि आप कांग्रेस में जाइए, वो भारतीय जनता पार्टी में रहे, कुछ कांग्रेस में भी रहे। सभी को मैंने कहा कि अब वक्त आ चुका है कि हम इकट्ठे होकर चलें और इकट्ठे होकर चलेंगे, एक ताकत जो देंगे हम वो मुख्यमंत्री को देंगे। और मंडी से मुख्यमंत्री का मतलब मुख्यमंत्री पूरे प्रदेश का होता है, परंतु अपने घर के लोगों को अपने घर की चिंता ज़्यादा होती है।
News desk N1 live.